Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. My name is CS Payal Popli and इस वीडियो से हम शुरू कर रहे हैं क्लास 11th का एक नया सब्जेक्ट। यस yes, अभी तक मैं आपको बिजनेस स्टडीज पढ़ा रही थी, लेकिन आज से मैं आपको एक एडिशनल सब्जेक्ट पढ़ाने वाली हूँ जिसका नाम है entrepreneurship. सो बेसिकली क्या हुआ कि लेटली बहुत ज़्यादा ये वर्ड entrepreneur, entrepreneur, स्टार्टअप्स ये वो सुनने को मिल रहे थे हम लोगों को, राइट? हर जगह कोई ना कोई इंसान अपने स्टार्टअप के साथ स्ट्रगल कर रहा है, कोई अपने स्टार्टअप की वजह से बिलियंस में कमा पा रहा है, कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है। सो सीबीएसई ने सोचा क्यों ना हम twelfth class students, eleventh class commerce students को थोड़ा सा बताएं कि ये सब चीज़ें होती क्या हैं, ताकि कल अगर वो भी चाहें कि एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन बनना चाहते हैं या फिर खुद का स्टार्टअप ऑन करना चाहते हैं, तो ऐसे में उनको पता हो कि शुरू कहाँ से करना है, कौन सी कॉन्सेप्ट क्या कहलाई जाती है and stuff like that. So आपके उसमें सिलेबस में एक इलेक्टिव सब्जेक्ट ऐड हो गया है entrepreneurship, ठीक है। तो कॉमर्स स्टूडेंट्स अब चाहें तो ये इलेक्टिव सब्जेक्ट को भी चूज कर सकते हैं। और मैं आपको एक प्लस पॉइंट बता देती हूँ ये इलेक्टिव सब्जेक्ट लेने का। देखिए फ़ायदा ये होगा कि आप बिजनेस स्टडीज़ तो पढ़ते ही हैं, वो तो मैंडेटरी सब्जेक्ट है। बिजनेस स्टडीज़ में जो सारी चीज़ें कवर की जाती हैं टू एन एक्सटेंट वो सेम चीज़ें यहाँ पे भी अप्लाई होती हैं। तो ऐसे होगा आपके लिए कि आप पढ़ेंगे एक बार लेकिन फ़ायदा आपको दो बार मिलेगा। मतलब वही चीज़ आप बिजनेस स्टडीज़ में पढ़ेंगे, ठीक है, वही चीज़ आप entrepreneurship में पढ़ेंगे। तो एक बार तसल्ली से अच्छे से पढ़ना है आपको और सेकंड में आपको बाय डिफ़ॉल्ट बेनिफिट मिल जाएगा उस चीज़ का। कितना बढ़िया है, राइट? सो मैं तो सब लोगों को सजेस्ट करूंगी कि इलेक्टिव सब्जेक्ट अगर पिक करना ही है तो यही करो, क्योंकि देखो आज की डिमांड है ये। आज तुम अगर अपन मतलब अगर अपने आसपास ही देख लो थोड़ा सा, तो तुम्हें कोई ना कोई ऐसा इंसान मिल ही जाएगा जो अपने स्टार्टअप के साथ या तो स्ट्रगल कर रहा होगा या उसे अच्छी तरह बिल्ड कर चुका होगा, राइट? तो अब जब उस चीज़ का स्कोप इतना बढ़ता जा रहा है तो क्यों ना अच्छे से सीख ले जाओ, राइट? चलिए हम देखते हैं यहाँ पे हमारे क्लास 11th का entrepreneurship का फर्स्ट चैप्टर जिसका नाम है entrepreneurship concept and functions. नाम से ही समझ में आ रहा है, बहुत ही बेसिक चीज़ें हमें यहाँ पे पढ़ने को मिलेंगी entrepreneurship के बारे में, एंटरप्रेन्योर्स के बारे में, एंटरप्राइज के बारे में और कुछ उनके एडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस, जैसे जो बेसिक चीज़ें होते हैं ना वही हम पढ़ेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो बिना टाइम वेस्ट करते हुए फाइनली शुरू करते हैं। अब देखो, कोई भी चैप्टर की शुरुआत अगर अच्छे से करनी हो तो उसके लिए हमें ले लेना चाहिए एक बढ़िया सा एग्जाम्पल। लेकिन यहाँ पे हमें खुद से एग्जाम्पल लेने की ज़रूरत नहीं पड़ी, एक केस स्टडी बाय डिफ़ॉल्ट दी हुई थी आपके बुक में, तो मैं आपको वही केस स्टडी समझा देती हूँ। सी, अगर आप न्यूज़पेपर पढ़ते हैं या फिर थोड़ा भी आपको है नॉलेज इन सब चीज़ों की, तो आपने सुना होगा कि 2001 में गुजरात में बहुत बुरे वाला भूकंप आया था, बहुत बुरे वाला, मतलब पूरा वर्ल्ड, पूरा वर्ल्ड तो नहीं, चलो पूरा इंडिया तो हिल ही गया था इस भूकंप से।
वैसे नहीं वैसे, मतलब हिला तो सिर्फ गुजरात ही था, लेकिन उसका जो डिवेस्टेशन था उसकी वजह से पूरा इंडिया हिल गया था, ठीक है। घर वर टूट गए थे, लोग मर गए थे बहुत सारे, जिंदगियां ख़त्म हो गई थी, प्रॉपर्टीज़ डिस्ट्रॉय हो गई थी, बहुत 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 बेकार सिनेरियो था, ठीक है। तो यहाँ पे जब ये भूकंप आया तो ऑब्वियसली न्यूज़पेपर वाले कवर करते हैं सारी चीज़ें, राइट। न्यूज़ ही तो कवर करना उनका मेन काम होता है। तो एक न्यूज़पेपर में एक हेडिंग छपी थी, एक न्यूज़पेपर में एक हेडिंग छपी थी जो कि गुजराती में थी, लेकिन मैं उसका नॉर्मल हिंदी वर्जन बताती हूँ। उसमें लिखा हुआ था गरीबों के टूटे हुए फ्रिजेस के पीसेस, ठीक है, ऐसा कुछ लिखा हुआ था। अब यहाँ दूर दराज एक इंसान बैठा हुआ था जिसने ये न्यूज़पेपर पढ़ा और उसको इस न्यूज़पेपर के इस हेडिंग से आया एक आइडिया। थोड़ा सा इंट्रोडक्शन अगर इस इंसान के बारे में मैं आपको दूं तो ये एक पॉटर का बेटा था, ठीक है। इनके पापा का पॉटरी का बिजनेस था, बट वो उतना ज़्यादा अच्छा नहीं चल रहा था, तो उन्होंने अपने बेटे को उस बिज़नेस में आने से मना कर दिया। देखिए हम मतलब हम पेरेंट्स बोल रहे हैं, मैं अभी पेरेंट्स नहीं हूँ, ठीक है। नॉर्मली पेरेंट्स क्या करते हैं, पेरेंट्स क्या ये करते हैं कि भैया अगर उन्होंने खुद कोई चीज़ एक्सपीरियंस की होती है, अगर उन्होंने खुद कोई चीज़ देखी होती है, तो कोशिश करते हैं कि अपने बच्चों को वो चीज़ ना भुगतने दे, राइट। तब उसके पापा को समझ में आ रहा था पॉटरी बिजनेस में इतना कुछ बचा नहीं है, मैं क्यों अपने बच्चे की मतलब पूरी लाइफ डिस्ट्रॉय कर दूं अपने सेक के लिए उसको इस बिजनेस में लाके। तो उन्होंने सीधा उसे मना कर दिया, तुझे इस बिजनेस में आने की कोई ज़रूरत नहीं है, तो एक काम कर, तो अपना नॉर्मल कोई और काम ढूंढ ले, ठीक है। तो अब ये बेचारा बच्चा, इसका इंटरेस्ट तो था क्योंकि जीन्स तो ट्रांसफ़र होते हैं ना, बट then इसने बोला चलो पापा ने मना किया तो लेट्स नॉट डू इट. तो इसने और और कुछ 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 काम करना शुरू कर दिया। तो ये अब और और कुछ कुछ काम कर रहा था जब इसकी नज़र इस न्यूज़पेपर हेडिंग पे पड़ी, ठीक है। और बता दूं ये बच्चा टेंथ क्लास ड्रॉप आउट है। सो टेंथ क्लास का ड्रॉप आउट किसी काम में लगा हुआ है, किसी कंपनी में शायद मैनेजर का कुछ जॉब कर रहा था या क्या कर रहा था, और ये न्यूज़पेपर हेडिंग उसने पढ़ ली। अब जब इसने पढ़ी तो मैंने आपको बताया इसके दिमाग में एक आइडिया आया। ये आइडिया क्या था, देखिए इसको इंटरेस्ट तो था पॉटरी बिजनेस में, ठीक है, और इसको कहीं ना कहीं आना भी था पॉटरी बिजनेस में, लेकिन पापा ने मना कर दिया था, इसलिए ये ज़बरदस्ती मन मार के कहीं कहीं काम कर रहा था। बट जब हम मन मार के कहीं कहीं काम करते हैं और हमारी इंटरेस्ट लाइन कहीं और छुपी होती है, तो हम कभी ना कभी मतलब हमारे दिमाग में एक आइडिया ज़रूर आता है कि छोड़ो सारी चीज़ें करते हैं उस पर पर्टिकुलर इंटरेस्ट लाइन से कुछ रिलेटेड। सो ये न्यूज़पेपर एक टर्निंग पॉइंट हुआ इस बंदे की लाइफ में, क्योंकि ये न्यूज़पेपर पढ़ के इसको एक आइडिया आया कि क्यों ना मैं क्ले के फ्राइंग पैन्स बनाऊं और क्ले से एक फ्रिज बनाऊं जिसको इलेक्ट्रिसिटी की रिक्वायरमेंट ही ना हो।
भाई हम सब जानते हैं 2001 में तो हमारी कितनी बुरी हालत हुआ करती थी, मतलब आज इलेक्ट्रिसिटी की प्रॉब्लम फिर भी कम हो गई है, और वो भी मैं बोल रही हूँ कि अर्बन एरियाज़ में, I am not sure about rural areas, आज भी शायद रूरल एरियाज़ में इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लम परसिस्ट करती है, लेकिन when it comes to urban areas थोड़ी सी हालत बेहतर हो गई है, बट 2001 में तो बहुत बुरी हालत हुआ करती थी, इलेक्ट्रिसिटी उतना ज़्यादा रहती नहीं थी। मतलब, uh, I remember when I was a kid I used to live in a village, तो वहाँ पे मतलब नॉर्मल बेसिस पे कभी-कभी ऐसे सीजन्स आते थे जब पूरे दिन में सिर्फ 3 घंटे लाइट आएगी या 4 घंटे लाइट आएगी। इमेजिन करके देखो वो सिनेरियो कि पूरे दिन में सिर्फ 4 घंटे लाइट आएगी, ठीक है। तो ऐसे में भाई फ्रिज रखोगे भी तो क्या फ़ायदा होगा उसका, क्योंकि 4 घंटे इलेक्ट्रिसिटी से वो चलेगा, उसके बाद वो 20 घंटे ब-, बंद पड़ा रहेगा और उसके बाद जो भी सामान तुमने फ्रिज में रखा होगा सब ख़राब हो जाएगा। तो इस बंदे ने सोचा क्यों ना मैं क्ले का फ्रिज बनाऊँ जिसमें इलेक्ट्रिसिटी की ज़रूरत ही ना हो, और इस बंदे ने एक्चुअली बनाया ऐसा फ्रिज जिसमें इसने ऊपर वाली, अ, जो क्ले लगाई थी आउटर पे उसका अलग टेम्परेचर फिक्स किया, अंदर वाली का अलग टेम्परेचर फिक्स किया, उसमें वाटर रिटेनिंग कैपेसिटी डाली और 2 ऐसे स्टोरेज एरियाज बनाए जिसमें फा-, 5-5 किलो के, अ, फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स रखे जा सकते थे। सोच के देखिए, मतलब इतना इंटरेस्टिंग वो, मतलब जो लोग बहुत ज़्यादा ऑर्गेनिक चीज़ों के टूवर्ड्स जाते हैं, जिनको पसंद नहीं है आज की लाइफ का जो लाइफस्टाइल है, वो लोग आराम से ऐसी चीज़ को रख सकते हैं। मेरे एक, अ, मतलब not relative, uh, there is this person who is my mom's friend, उनका एक, अ, फार्म हाउस है जहां उन्होंने एक्चुअली ऐसा पूरा सेटअप किया हुआ है। Like when I went for the very first time, उन्होंने नया नया ही बनाया था तो इनाग्रेट किया था वो फार्म हाउस, मतलब फार्म हाउस के भी इनाग्रेशन होते हैं सोचे, तो हम लोग गए थे सब एंड we saw उन्होंने हर चीज़ क्ले से बनाई हुई थी, हर चीज़। लाइक उनका सिटिंग मतलब जो एरिया था वो क्ले से बना हुआ था, एंड then उसमें बहुत ही बेसिक बेसिक बैम्बूज वगैरह लगा के एक ऑथेंटिक टच दिया हुआ था। इतना खूबसूरत लग रहा था वो एरिया, इतना खूबसूरत, मेरा मन नहीं हो रहा था वहाँ से वापस आने का। उन्होंने जो बेड वगैरह बनाए थे वो वुड लॉग्स होती हैं ना, उनको बिल्कुल प्रॉपर वो करके शेप दे के और वैसे बनाया था ऑथेंटिक लुक देने के लिए। मतलब अगर वो चाहे ना तो अपने उस फार्म हाउस को कमर्शलाइज करके बढ़िया पैसे कमा सकते हैं, क्योंकि हर एक बंदा क्रेव करेगा वहाँ पे रहने के लिए। एक रात भी रहने का मौका मिल जाए तो लाइफ ऐसे लगेगी जी ली अच्छे से, बहुत प्यारा है वो, ठीक है। तो मतलब क्ले वाली चीज़ें, मतलब नेचुरल चीज़ों से जो चीज़ें जुड़ी होती हैं उनसे वैसे भी हमारे एहसास बहुत ज़्यादा ही स्ट्रॉन्ग वे में जुड़े होते हैं। I am not sure तुम लोग कितने वो हो इन सब चीज़ों को लेके, लेकिन मैं बहुत हूँ और मेरे बहुत मतलब बहुत सारे मेरे जैसे लोग हैं जिनको नेचुरल रिसोर्सेज के आसपास रहना और उनसे रिलेटेड चीज़ों को यूज़ करना बहुत पसंद आता है। तो इन भाई साहब ने जो ये क्ले वाला फ्रिज बनाया वो सक्सेसफुल प्रूव हुआ, उसकी वजह से इनकी पूरी लाइफ बदल गई। इनके पेरेंट्स की जो इनसिक्योरिटीज़ थी कि पॉटरी बिजनेस में इतना ज़्यादा प्रॉफिट नहीं है, वो सारी इनसिक्योरिटीज़ को एक बहुत अच्छा जवाब मिल गया, क्योंकि ये इंसान बन गया एक entrepreneur.
अब आपको ये पूरी स्टोरी समझ के थोड़ा बहुत आइडिया मिल गया होगा कि entrepreneur बेसिकली होता कौन है। देखिए, entrepreneur वो इंसान होता है जो कहीं से एकदम से कोई आइडिया लेके आए और उतनी हिम्मत रखे कि उस आइडिया को एग्जीक्यूट करके दिखाना है और एक प्रोडक्ट या फिर सर्विस का निर्माण करना है। कुछ इनोवेटिव होने चाहिए जो आज से पहले कभी किसी ने नहीं किया। क्ले का फ्रिज किसी ने सोचा था? नहीं सोचा था। He was the first person जिसने वो पर्टिकुलर चीज़ लाई एग्जिस्टेंस में। सो, जब आप फर्स्ट टाइम कोई नई चीज़ एग्जिस्टेंस में लेके आते हैं इनोवेशन का इस्तेमाल करके, क्रिएटिविटी का इस्तेमाल करके, या फॉर दैट मैटर न्यूनेस ला के किसी पर्टिकुलर चीज़ में, उसे हम बोलते हैं entrepreneurship प्रोसेस। और वो इंसान जो ये सारी चीज़ें लाता है उसे हम बोलते हैं entrepreneur. तो ऐसे ये मनसुख भाई साहब क्या बन गए? Entrepreneur बन गए। सो, इनकी स्टोरी कैसे थी देखिए, कहाँ से आइडिया आया। 2001 में अर्थक्वेक आया, उससे कितनी ज़िंदगियाँ बर्बाद हो गई, लेकिन एक न्यूज़पेपर हेडिंग से एक इंसान की ज़िंदगी बन गई। सो, यहाँ लिखा हुआ है स्टोरी में, Mansukh Bhai Prajapati remolded his family's struggling pottery business to produce the Mitti Cool range of indigenous, uh, ingenious, uh, earthenware, including a fridge that works without electricity. So इन्होंने इसका नाम क्या रखा? मिट्टी कूल। आइकिया में मिल रहा है क्या? नो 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 नहीं, sorry. Okay, so reporting on the devastation and thousands of lives lost during the 2001 earthquake in Gujarat, local newspapers had this intriguing headline describing the havoc wreaked at a potter's colony. Garibo fridge no bhukon. Pieces of the potters, uh, pieces of the poor people's fridge. Among the debris were the shards of the hundreds of broken clay pitchers, and that headline proved to be a game changer for Wankaner-based potter Mansukh Bhai Prajapati, who literally picked up the pieces to begin afresh on a remarkably innovative idea that Mitticool, uh, the Mitticool refrigerator, which is made of mud or clay and works without electricity. So पूरी स्टोरी जो मैंने अभी आपको सुनाई वो सारी की सारी यहाँ लिखी हुई है कि 2001 का अर्थक्वेक जो गुजरात में आया था, एक लोकल न्यूज़पेपर में एक हेडलाइन लगी हुई थी जिसमें ऐसे पॉटर्स कॉलोनी का जो डिवास्टेशन था वो एक्सप्लेन किया हुआ था, एंड उसी के बेसिस पे इनकी लाइफ बदल गई। वो गेम चेंजर पॉइंट प्रूव हुआ हेडलाइन इनके लिए, और इन्होंने मिट्टी कूल रेफ्रिजरेटर का क्या कर दिया, निर्माण कर दिया। और जैसे मैं बोल रही थी ना, वाटर रिटेनिंग कैपेसिटी है, तो ये पूरा वाटर रहेगा, ठीक है, और ये इतना सा स्पेस है जिसमें वेजिटेबल्स वगैरह रहेंगे, तो यहाँ पे वाटर स्टोर्ड होगा, ये पीछे वाटर स्टोर्ड होगा, यहाँ वाटर स्टोर्ड होगा, यहाँ से आप वाटर वो कर सकते हैं। और ये क्ले वाला पैन है, ठीक है। सो इस तरह से ये मनसुख, मेरे को नहीं पता ये मनसुख भाई जी हैं कि नहीं है, बट शायद यही होंगे क्योंकि गूगल पे तो यही दिख रहे थे।
So originally from Morbi village in Rajkot, South Gujarat, Prajapati, a 10th standard dropout, began working at a tea stall after his father discouraged him from entering his family's pottery business as income was negligible. So पापा ने मना कर दिया था कि पॉटरी फैमिली बिजनेस जो है अपना पॉटरी वाला उसमें नहीं आना तुम्हें, क्योंकि इसमें प्रॉफिट तो है नहीं, तो तुम एक काम करो कहीं और काम करो। तो इनिशियली उन्होंने टी स्टॉल पे काम किया। Later he became a supervisor, फिर ये सुपरवाइजर बन गए रूफ टाइल मैन्युफैक्चरिंग कंपनी के लिए और 1989 में return to his passion for pottery by producing तावड़ी और tawa frying pan and from clay, although his father in law desired him to. इनके जो ससुर जी थे वो चाहते थे कि ये हमेशा सुपरवाइज़र ही बने रहें अपनी उस कंपनी में, क्योंकि उनको लगा पॉटरी बिजनेस में एक्चुअली कुछ नहीं है। जैसे इनके पापा को लगता था वैसे ससुर को भी लगता था, और ससुर ऑब्वियसली अपनी बेटी के बारे में भी सोचेगा ना, अगर दामाद अच्छे से नहीं कमाएगा तो बेटी कहाँ से खाएगी, उस ज़माने की बात कर रही हूँ मैं। तो ऐसा सब था, मतलब वो चाहते थे, लेकिन इनकी वाइफ थोड़ी समझदार थी, उन्होंने बोला नहीं मैं तुम्हें सपोर्ट करती हूँ, तुम्हें जो करना है तुम वो करो, ठीक है। और सपोर्ट का नतीजा ये निकला कि इन्होंने 1997 में मिटिकुल फ्रीजर बना लिया। A lot of rigorous experimentation went into his work on Mitticool refrigerator, which he launched in 2002. 2002 में फाइनली इन्होंने इसे लॉन्च कर दिया। चलिए अब बात करते हैं हमारे बुकिश लैंग्वेज के बारे में कि entrepreneur की कॉन्सेप्ट क्या है, मतलब बेसिकली entrepreneur कौन है। मैंने आपको एक आइडिया तो दे दिया है कि entrepreneur कौन इंसान होता है, ठीक है। और इट्स नॉट नेसेसरी कि entrepreneur सिर्फ वही इंसान हो जो बहुत ही हैवी भारी भरकम वोकैब टर्म्स इस्तेमाल करे या फिर इंग्लिश में बात करे या कुछ भी ऐसा करे, नहीं। Entrepreneurship is more like the idea thing कि आइडिया किसके पास है सही किस्म का, वो इंसान जिसके पास सही किस्म का आइडिया है वो entrepreneur बन सकता है, इररिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि उसको इंग्लिश आती है नहीं आती, वो टेक्निकल जार्गन्स को जानता है नहीं जानता, डजेंट मैटर, ठीक है। अच्छा चलिए, तो it says an entrepreneur is a person responsible for setting up of business or an enterprise. He has the initiative, skill for innovation and who looks for high achievements. He is catalytic agent of change and works for the good of people. He puts up new greenfield project that create wealth. Greenfield project का मतलब क्या होता है, नए किस्म का प्रोजेक्ट होना स्टार्ट करना, मतलब स्क्रैच से स्टार्ट करना। Uh, opens up many employment opportunity and leads to growth of other sectors. एक ऐसा इंसान जिसमें इनिशिएटिव लेने की क्षमता हो, स्किल हो इनोवेट करने का, और साथ ही साथ अचीवमेंट मतलब हाई अचीवमेंट्स लेना चाहता हो लाइफ में, वो इंसान आराम से entrepreneur बन सकता है, ठीक है। और ये ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट शुरू करते हैं, मतलब ऐसी चीज़ें जो आज से पहले कभी किसी ने नहीं की थी। They are the people who are starting it for the very first time, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे ना तीन चीज़ें लिखी हुई हैं, तीन वर्ड्स लिखे हुए हैं जो बच्चों को अक्सर कंफ्यूजिंग लगते हैं और वो उन्हें इंटरचेंजेबली इस्तेमाल करते हैं, which is a bad thing. क्यों? क्योंकि इन तीनों का मतलब अलग-अलग होता है।
पहला वर्ड है हमारा entrepreneur, दूसरा है हमारा entrepreneurship और तीसरा है हमारा एंटरप्राइज। तीनों का मतलब समझते हैं हम वन बाय वन। देखिए, जैसे कि आप यहाँ पे देख ही सकते हैं, हर चीज़ के नीचे एक एक जीआईएफ लगी हुई है ताकि आप पहचान पाएँ कि ये किस चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं। सो entrepreneur बेसिकली पर्सन होता है, मतलब वो इंसान जो एक आइडिया लेके आया, इनोवेशन लाया, क्रिएटिवनेस लाया और कुछ यूनिक चीज़ या यूनिक प्रोडक्ट या फिर सर्विस एग्जिस्टेंस में लेके आया for the very first time, ठीक है। तो वो इंसान के बारे में जब हम वर्ड इस्तेमाल करेंगे तो हम कौन सा करेंगे, entrepreneur. सो ये इंसान के रिगार्डिंग इस्तेमाल किया जाने वाला वर्ड होता है। उसके बाद दूसरा वर्ड होता है entrepreneurship. इसका मतलब होता है वो प्रोसेस जिसकी वजह से entrepreneur एक एंटरप्राइज को एग्जिस्टेंस में ला पाता है। जो जद्दोजहद entrepreneur करता है ना, नया कुछ स्टार्टअप या एंटरप्राइज एग्जिस्टेंस में लाने के लिए, इनोवेशन मतलब कुछ इनोवेटिव प्रोडक्ट या सर्विस एग्जिस्टेंस में लाने के लिए, उस पूरी प्रोसेस को बोला जाता है entrepreneurship. So it's basically process और एक्शन। तो ये वर्ब है, वो सब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट है। और जो चीज़ एग्जिस्टेंस में आती है इतनी जिद्दोजहद के बाद, उसको हम बोलते हैं एंटरप्राइज। फॉर से मैं एक घर बना रही हूँ, ठीक है, मतलब बहुत ही बेसिक से एग्जांपल ले रही हूँ। मैं एक घर बना रही हूँ, सो मैं हूँ, ठीक है, one person making a house, ठीक है, तो मैं पूरा वो मैन्युफैक्चरिंग, मतलब मैन्युफैक्चरिंग बोल रही हूँ, कंस्ट्रक्शन वगैरह हो रहा है, तो वो पूरी प्रोसेस चल रही है कंस्ट्रक्शन की, और उसके बाद घर बन जाएगा। मैंने एक घर बनाने के लिए एक प्रोसेस अपनाई, कंस्ट्रक्शन करवाई और एक घर एग्जिस्टेंस में आ गया। तो मैं यहाँ पे entrepreneur कहलाई जाऊंगी। वो घर बनने का जो कंस्ट्रक्शन वाला टाइम होगा, जो प्रोसेस होगी, उसको हम बोलेंगे क्या, entrepreneurship. और जब घर बन के रेडी हो जाएगा, दिखेगा हमें एक बिल्डिंग, तो वो क्या कहलाई जाएगी, एंटरप्राइज कहलाई जाएगी। सो, एक इंसान ने एक प्रोसेस अपनाई जिसके कारण एक पर्टिकुलर चीज़ एग्जिस्टेंस में आ पाई। तो इसके लिए तीन अलग अलग वर्ड्स हैं, entrepreneur पर्सन के लिए, entrepreneurship उस प्रोसेस के लिए जो उसने पूरी करी, एंड एंटरप्राइज मतलब जो आउटकम निकल के आया। इसका फट से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। और जो भी मैं बोलती जा रही हूँ ना, साइड बाय साइड कहीं पे स्क्रिबल करते जाइए। अगर आपने इसे as as an elective subject choose कर ही लिया है तो अपने हंड्रेड परसेंट इनपुट इसमें दीजिएगा। सो नोट्स अच्छे से बनाइएगा, और एज वेल एज ये आपके प्रैक्टिकल चीज़ों के लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मतलब अगर कल तुम कोई बड़ा बिजनेसमैन बनना चाहते हो, और अब तो वो भी नहीं रहा कि जेंडर वाला चीज़ रहे कि सिर्फ लड़के ही बिजनेस खोलते हैं। लेटली इतनी सारे वुमेन एंटरप्रेन्योर्स एग्जिस्टेंस में आई हैं और कितना कुछ कर रही हैं। लाइक शार्क टैंक्स में भी देखो तो लड़कियां ज़्यादा होती हैं वहाँ पे, मतलब तीन लड़कियां हैं, तीन लड़के हैं, चार हैं शायद, बट then majority में बैठी लड़कियां होती हैं और चलती भी उन्हीं की है मैक्सिमम टाइम, राइट। सो अब ऐसा कोई बाइफिकेशन नहीं रहा है, ऐसा कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं रहा है कि लड़का लड़की entrepreneur हो सकते हैं नहीं हो सकते। सो इसलिए जिन लोगों ने भी इसे एज एन इलेक्टिव सब्जेक्ट चुना है, आगे ये भी सोचो कि अगर तुम खुद entrepreneur बनते हो तो ये सारी चीज़ें तुम्हें डे टू डे लाइफ में काम आएंगी, तुम बोल रहे होगे किसी से दूसरे से, राइट। तो सबके बारे में बहुत अच्छे से पता होना चाहिए। नाउ यहाँ बता रहे हैं entrepreneur को क्या-क्या करना पड़ता है या वो क्या-क्या करता है, तो एक एक करके सब अच्छे से समझना। रीज़न बीइंग, कई बार क्या होता है ना, एमसीक्यू पूछ लिए जाते हैं और वो पूछा जाता है कि क्या ये पर्टिकुलर चीज़ entrepreneur की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में आती है, क्या ये पर्टिकुलर चीज़ entrepreneur करता है कि नहीं करता है। तो अगर आपने इनमें से एक भी चीज़ स्किप करी तो तुम्हें वो आंसर नहीं बनेगा, ठीक है। सो आंसर करना है अच्छे से, सो बेटर सारी चीज़ों को अच्छे से पढ़ लो। It says entrepreneur is a person who develops and owns his own enterprise. सबसे पहले तो entrepreneur कौन होता है? वो पर्सन जिसने कि एंटरप्राइज को एग्जिस्टेंस में लाया है। सेकंड है is a moderate risk taker and works under uncertainty for achieving the goals. भैया उसको नहीं पता उसका आइडिया वर्क करेगा कि नहीं करेगा। I have seen so many people working for their startups और उसके बाद लेटली उनके स्टार्टअप्स क्या हो जाते हैं, फेल हो जाते हैं। मैं खुद एक स्टार्टअप कंपनी के साथ, अ, थोड़ा टाइम काम कर चुकी हूँ और वो भी फेल हो गई थी after like I guess eight nine months, मतलब एट नाइन मंथ्स तक उन्होंने अपना बहुत इनपुट दिया बट वो बिल्कुल भी कहीं से कहीं पहुंच नहीं पा रही थी, तो उन्होंने उसे बंद कर दिया, ठीक है। सो यस, ये लोग रिस्क लेते हैं क्योंकि कई चीज़ें होती हैं जो चल जाती हैं और कई चीज़ें होती हैं जो नहीं चलती हैं। लाइक, uh, अगर मैं आपको अगेन शार्क टैंक का एक एग्जाम्पल दूँ तो वहाँ पे बहुत सारे ऐसे लोग आते थे जो ऑलरेडी अपना बिजनेस चला रहे हैं और अपने बिजनेस को एक्सपैंड करने के लिए वो कैपिटल चाह रहे हैं, राइट। बहुत सारे ऐसे लोग आते थे। हर कोई तो बिगिनर नहीं होता था ना, मतलब ऐसे हर इंसान तो ऐसा नहीं होता था जो मार्केट में अभी तक अपने प्रोडक्ट को लाया ही नहीं है। तो उनमें से एक इंसान था जो नेवल को गोल करने का या शेप में करने का एक इंस्ट्रूमेंट बना के लाया था। ऑलरेडी एग्जिस्टेंस में था उसका वो, लेकिन वो चल ही नहीं रहा था, मतलब ज़्यादा लोग खरीद ही नहीं रहे थे उसे। तो वो एक लेवल अप जाके उसके एडवर्टीजमेंट प्रमोशन वगैरह करना चाहता था and stuff, but the thing was कि अभी भी क्या गारंटी थी कि उसका वो प्रोडक्ट चलेगा कि नहीं चलेगा। तुम्हारे अकॉर्डिंग वो प्रोडक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, तभी शायद तुमने इतना टाइम लगा के उसे डेवलप किया है, बट अल्टीमेटली मार्केट में क्या उस प्रोडक्ट की उतनी डिमांड होगी। बहुत सारे यूट्यूबर्स होते हैं, बहुत सारी वीडियोस बनाते हैं, लेकिन सारी वीडियोस नहीं चल पाती हैं। क्यों? क्योंकि तुमने अपने, अ, उसके अकॉर्डिंग बना दिया, अपनी समझ के अकॉर्डिंग बना दिया कि मुझे ये वीडियो बनानी है, इस टॉपिक पर वीडियो बनानी है, बट मार्केट में क्या उस पर्टिकुलर टॉपिक पर वीडियो की रिक्वायरमेंट थी कि नहीं थी, वो भी तो जानना ज़रूरी है। सो आप रिस्क ले रहे हो ना इन अ वे। सो यस, इन, अ, entrepreneurs क्या होते हैं, रिस्क टेकर्स होते हैं और वो अनसर्टेनिटी में काम करते हैं और उनको अपना गोल अचीव करना होता है। इनोवेटिव होता है ऑब्वियसली, मतलब ये तो बहुत कोर एरिया है जो उनके अंदर, मतलब एक कोर पार्ट है जो उनके अंदर होना ही चाहिए। अगर कोई इंसान इनोवेटिव नहीं है वो नई चीज़ एग्जिस्टेंस में नहीं ला पाएगा और अल्टीमेटली वो entrepreneur तो नहीं कहलाएगा। अगर तुम वही पुराना बासी वाला काम कर रहे हो तो तुम बिजनेसमैन कहलाए जाओगे, entrepreneur नहीं कहलाए जाओगे। Is a persuader of deviant persons, मतलब हर चीज़ को परसुएड करता है, जो चीज़ उसे चाहिए लाइफ में वो चाहिए ही चाहिए। Reflects a strong urge to be independent, मतलब ये इंसान किसी के ऊपर डिपेंडेंट होने के बारे में नहीं सोचता, independently he tries to you know do everything. Persistently tries to do something better, हमेशा कुछ बेहतर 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 करने के बारे में सोचता है। Is dissatisfied with routine activities, पुराना सेम नेचर का काम करते करते बोर हो गया है, कुछ नया चाहिए इसको लाइफ में। Is prepare to withstand the hard life, इसको पता है कि भैया अगर ये entrepreneurship के टूवर्ड्स जाएगा तो इसकी ज़िंदगी आसान नहीं होने वाली है, it's going to be very hard, तो इसलिए वो उस पर्टिकुलर चीज़ को लेने के लिए तैयार है। Is determined but patient, इच्छा शक्ति पूरी है कि करके दिखाएंगे, लेकिन at the same time patience level भी है। ये नहीं कि जैसे मैं बताती हूँ, मैंने जब इनिशियली अपना खुद का यूट्यूब स्टार्ट किया था चैनल, तो मुझे ऐसा होता था यार सब्सक्राइबर क्यों नहीं ऐड हो रहे, यार सब्सक्राइबर क्यों नहीं ऐड हो रहे, और मैं बहुत बार डिसहार्टेंड हो जाती थी, मतलब वीडियो बनाती रहती थी लेकिन उसके बाद ऐसा लगता था यार सब्सक्राइबर क्यों नहीं आ रहे, क्यों नहीं आ रहे, क्यों नहीं आ रहे, क्यों नहीं आ रहे। तो उसका मतलब क्या है, मेरे अंदर पेशेंस लेवल की कमी थी। जब आप कुछ नया शुरू करते हो तो आपको पेशेंस लेवल रखना पड़ता है, ठीक है। और जब स्पेशली आप कुछ अलग किस्म का नया शुरू कर रहे हो, मतलब ऐसा जो चीज़ आज तक एग्जिस्टेंस में नहीं थी, पहले लोगों को पता लगेगा उनके बारे में, लोग एक्सपेरिमेंट करके देखेंगे, एक्सपेरिमेंट पसंद आया तो उसके बाद वो उस चीज़ को खरीदना पसंद करेंगे ऑन रेगुलर बेसिस, तभी तो आपका बिजनेस चलेगा। तो ये लंबी साइकिल होने वाली है, सो इसके लिए आपको पेशेंट होना पड़ेगा, ठीक है, बीमार वाला नहीं, वो रखने वाला, टाइम पीरियड का वो रखने वाला। Exhibits a sense of leadership, इसमें लीडरशिप क्वालिटीज़ होनी चाहिए। Exhibits a sense of competitiveness, competition से डरना नहीं चाहिए इसको, ये हमेशा तत्पर होना चाहिए कि मैं कम्पीट कर सकता हूँ बाकी सब लोगों के साथ। टेक्स पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटी, खुद रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने के लिए तैयार हो, हमेशा दूसरों के साथ ब्लेम गेम खेलने वाला इंसान entrepreneur नहीं बनता है। Is oriented towards the future, future को लेके बहुत ज़्यादा वो हो कि भैया हाँ मुझे फ्यूचर में ये सारी चीज़ें अचीव करनी है। Tends to persist in the face of adversity, और साथ ही साथ इसको पता होना चाहिए, मतलब इसको मुश्किल वक्त से कैसे निकला जाता है और कैसे मुश्किल वक्त को सहा जाता है, उससे उभरा जाता है, वो सब चीज़ें आनी चाहिए। In short he should be a strong person जिसके अंदर leadership, communication, you know, patience, ये सारी चीज़ें होनी चाहिए, ये सारी क्वालिटीज़ होंगी तभी एक इंसान अच्छा entrepreneur बन सकता है, ठीक है।
चलिए, entrepreneur is a person who, to put it very simply, an entrepreneur is someone who perceives opportunity, organizes resources needed for exploiting that opportunity and exploits it. सबसे पहले तो ये अपने चारों तरफ घूम घूम के देखेगा लोगों को चाहिए क्या, लोगों की ज़रूरतें क्या हैं, लोगों को किन प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है, वहाँ से ये अपने लिए अपॉर्चुनिटीज़ लेके आएगा और फिर उन अपॉर्चुनिटीज़ को अलग-अलग रिसोर्सेज जो इसने एक्सप्लॉइट किए हैं अलग-अलग एरिया से, उनका इस्तेमाल करके अपॉर्चुनिटीज़ को क्या करेगा, एक्सप्लॉइट करेगा, इस मतलब, आ, उसका फ़ायदा उठाएगा। ठीक है। Computers, mobile phones, washing machines, ATMs, credit cards, courier services and ready-to-eat food are all examples of entrepreneurial ideas that got converted into products or services. ये सारी चीज़ें जितनी दी हुई है ना, ATM, credit cards, machine, washing machine, uh, ready to eat food, ये सारी चीज़ें entrepreneurial ideas का ही एग्जाम्पल है। अब भैया किसी ने सोचा था कि खाना पैकेट्स में आना लग जाएगा कि गर्म पानी डाला और पूरा खाना रेडी? आपने वो खाए होंगे चाउमीन, नूडल्स के वो पैकेट्स आते हैं, उसमें क्या करना पड़ता है, सिर्फ गर्म पानी डालो, उसमें मसाला भी पहले से एडेड होता है, अ, थोड़े I guess पूरा वो क्या बोलते हैं ड्राई वेजिटेबल्स भी एडेड होते हैं, बस जैसे ही आप गर्म पानी डालोगे सब उभर के ऊपर आ जाएगा और मिक्स करके आप आराम से उसे खा सकते हो। और चीज़ डाल दो तो है उसका स्वाद क्या ही हो जाता है। तो किसी ने सोचा था ये सारी चीज़ें भी होंगी। भेल आती हैं आजकल, पूरी भेल बनी हुई है, चटनी के पैकेट्स उसमें होते हैं, खोले डाले वो किया और खा लिया। वो अच्छी नहीं होती, टेस्टी नहीं होती, बट खाने लायक तो मतलब जैसे अभी मेरा like there is this friend of mine who is living in Canada right now, so he was telling me अभी परसों नरसों कि उसका खाना बनाने का वो नहीं था, मन नहीं था, तो वो मार्केट से छोले खरीद के लाया था। कैसे छोले थे कि छोले प्रॉपरली बने हुए हैं, कुकड है, बस आप घर लाओ, उसको डालो पैन में, थोड़ा सा पानी ऐड करो, गरम कर लो एंड छोले रेडी हो जाएंगे। छोले समझते हैं ना, ब्लैक चना या फिर वाइट चना टाइप्स वो। तो बताओ पूरा का पूरा खाना मतलब वो रेडी। और पराठे भी मिलते हैं ऐसे रेडी। मतलब मेरी दीदी वॉज लिविंग इन पुडुचेरी थोड़े टाइम पहले, तो वहाँ पे ऑब्वियसली साउथ में इतना पराठा वराठा मिलता नहीं है और वो वो टेस्ट वाला तो बिल्कुल नहीं मिलता जो नॉर्थ में मिलता है। तो वो बहुत बार क्रेव करती थी कि यार पराठे खाने की इच्छा है, तो जीजू कभी कभी ऑर्डर करते थे ऑनलाइन उनके लिए पराठे, तो वो भी रेडी टू कुक वो ईट होते थे। मतलब आपको बस उसे तवे पे थोड़ा सा गर्म करना है, वो हाफ कुकड है, हाफ कुकड वो आपके सामने हो जाएंगे और फिर you can easily eat it. बताओ ये सब चीज़ें सोची थी किसी ने? बट ये सब चीज़ें आई कैसे? क्योंकि लोगों ने देखा सोसाइटी में लोग इतने बिजी हैं, उनके पास टाइम नहीं है। जैसे मेरा ये फ्रेंड है, ये बारह घंटे की ड्यूटी करता है, जॉब करता है कनाडा में। अब बारह घंटे जो इंसान काम करेगा उसके बाद क्या उसका खाना पीना बनाने का मन होगा? वो आधा टाइम तो बिना डिनर किए सो जाता है ये बोल के कि यार मेरा मन नहीं है खाना बनाने का। सो, ऐसा बहुत सारे लोगों के साथ होता है। तो जब उनका मन नहीं होता और उनको ऐसा कोई सिंपल सा ऑप्शन मिल जाए तो क्या बुरा है भैया उसमें, बताओ।
So the word entrepreneur is derived from French word entrepreneuriat, which means to undertake or individuals who undertake the risk of new enterprise. ऐसे लोग, ऐसे individuals जो कि क्या लेते हैं, रिस्क लेते हैं न्यू एंटरप्राइज को एग्जिस्टेंस में लाने का। The word entrepreneur therefore first appeared in the French language in the beginning of the 16th century. 16th century में for the very first time ये वर्ड फ्रेंच लैंग्वेज में आ, सुनाई दिया गया और यूज़ होना शुरू हुआ। The word was coined by Richard Cantillon an Irishman living in France. तो ये वर्ड किसके द्वारा आया था? रिचर्ड कैंटिलियन के द्वारा आया था, एक आयरिश मैन था जो कि फ्रांस में रह रहा था, ठीक है। But nobody is gonna ask you कि किसने लाया था ये वर्ड, बट हाँ ये हो सकता है ये ज़रूर पूछे कि फ्रेंच के कौन से वर्ड से इसका इजाद हुआ था, तो वो देख लीजिएगा। चलिए अब हम पढ़ेंगे entrepreneur से रिलेटेड कुछ डेफिनेशंस, ठीक है। मतलब अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग टाइम पे entrepreneur के बारे में अलग-अलग चीज़ें बोली हैं। अब देखिए जब सब्जेक्टिव क्वेश्चंस आते हैं ना तो उस टाइम पे डेफिनेशंस पूछी जा सकती हैं, या फिर आपसे सिंपली जब वो पूछेंगे what is entrepreneur तो आप डेफिनेशन के थ्रू रिप्लाई कर सकते हैं, आंसर कर सकते हैं। इसलिए डेफिनेशन पढ़ना ज़रूरी है। और मैंने आपको बिजनेस स्टडीज़ में भी हमेशा डेफिनेशंस पढ़ाई हैं, यहाँ पे भी पढ़ाऊंगी हर चैप्टर में। रिचर्ड कैंटिलियन क्या बोलते हैं? As a person who pays a certain price to product to resell it at uncertain price, thereby making decisions about obtaining and using the resources while consequently admitting the risk of enterprise. Okay, so definition में फर्स्ट रिचर्ड सर बोलते हैं कि entrepreneur वो इंसान होता है जो किसी प्रोडक्ट को सर्टेन प्राइस पे खरीद के आता है लेकिन अनसर्टेन प्राइस पे बेचने वाला है। एक ऐसा इंसान जो कि रिसोर्सेज का इस्तेमाल करता है लेकिन at the same time enterprise में बहुत ज़्यादा रिस्क भी बेयर करता है, ठीक है। तो ऑब्वियसली जो इंसान रिस्क लेगा प्रॉफिट भी तो वही लेके जाएगा ना। एडम स्मिथ सर का कहना है an individual who undertakes the formation of an organization for commercial purposes by recognizing the potential demand for goods and services and thereby acts as an economic agent and transforms demand into supply. Adam Smith sir बहुत भारी भरकम वर्ड्स बोल रहे हैं entrepreneur के बारे में। First of all he says कि entrepreneur वो इंसान होता है जो किसी ऑर्गेनाइजेशन का फॉर्मेशन कराता है और वो ऑर्गेनाइजेशन ऑब्वियसली कमर्शियल पर्पस के लिए काम करेगी। एंड साथ ही साथ ये रिकॉग्नाइज करता है कि किसी भी प्रोडक्ट की डिमांड और आ, किसी भी प्रोडक्ट की या फिर सर्विस की डिमांड कितनी है, पोटेंशियल डिमांड कितनी है। जैसे कि अभी तक वो प्रोडक्ट डिमांड में मतलब आया नहीं एग्जिस्टेंस में, तो हम बता नहीं पाएंगे। जब कोई प्रोडक्ट ऑलरेडी मार्केट में होता है तो हम इजीली पता लगा सकते हैं उसकी डिमांड कितनी है, राइट। कोई भी सर्विस अगर ऑलरेडी एग्जिस्टेंस में है तो हम पता लगा सकते हैं उसकी डिमांड कितनी है। लेकिन when it comes to ऐसे प्रोडक्ट जो कि अभी तक एग्जिस्टेंस में ही नहीं आए हैं, उनकी पोटेंशियल डिमांड के बारे में पता लगाना it's quite a difficult task, right. और वो टास्क कौन करता है? हमारा ये भाई साहब entrepreneur भाई साहब करता है।
And thereby acts as an economic agent. So ये इकोनॉमिक एजेंट का काम करते हैं जिसमें ये डिमांड को सप्लाई में ट्रांसफॉर्म करते हैं। मतलब लोगों की ऑलरेडी डिमांड थी उस चीज़ को लेके और इन्होंने सप्लाई में उसे कन्वर्ट कर दिया। फिर है हमारे जोसेफ भाई साहब जो बोलते हैं Entrepreneurs are innovators who use the process of entrepreneurship to shatter the status quo of existing products and services to set new products, new services. He describes entrepreneurs as innovators. इनके अकॉर्डिंग entrepreneurs कौन होते हैं? इनके अकॉर्डिंग entrepreneurs इनोवेटर्स होते हैं जो कि बेसिकली entrepreneurship की प्रोसेस को पूरा करते हैं, यूज़ करते हैं ताकि already existing products and services को साइड करके नई प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज एग्जिस्टेंस में आ सके। फिर है पीटर एफ ड्रकर सर, ये बोलते हैं an entrepreneur is one who always searches for changes, responds to it and exploits it as an opportunity. इनके अकॉर्डिंग entrepreneur वो इंसान है जो चेंजेस सर्च करता रहता है, जिसको हमेशा बदलाव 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 चाहिए होते हैं। बदलाव का मतलब है पॉजिटिव वे में, बदलाव हमेशा नेगेटिव वे में नहीं होता। बदलाव पॉजिटिव वे में कैसे कि अभी हम यहाँ वाले लेवल पे हैं तो ऐसा कुछ नया प्रोडक्ट बनाए जिससे हम यहाँ वाले लेवल पे पहुँच जाएं। जैसे पहले लैंडलाइंस हुआ करते थे, फिर उसके बाद मोबाइल फ़ोन्स आए, तो एक वो हो गया ना, एक लेवल अप हो गया। लैंडलाइंस आप सिर्फ घर में इस्तेमाल कर सकते थे और दिस मोबाइल फ़ोन्स को आप कहीं पे भी कैरी कर सकते हो अपने पास। तो एक लेवल अप करने वाला काम कौन करता है? Entrepreneur करता है। He believes in increasing the value and customer satisfaction. इनको लगता है कि कस्टमर की सेटिस्फैक्शन बहुत ज़्यादा महत्व रखती है और वैल्यू भी इंक्रीज होनी चाहिए जो उनको डिराइव हो रही है किसी भी प्रोडक्ट या सर्विस से। Thus a professional manager who mobilizes resources and allocates them to make a commercial gain from an opportunity is called an entrepreneur. एक ऐसा इंसान जो कि अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करके उससे एक प्रोडक्टिव इस्तेमाल में ले आता है, उसे हम क्या बोलते हैं? Entrepreneur बोलते हैं। So these were few of the definitions about entrepreneur. I hope आपको ये सारी समझ में आई हैं। Now let's move to the last topic of this particular video, that is enterprise. मैंने आपको पहले ही बताया था एंटरप्राइज वो ऑर्गेनाइजेशन है, वो या आउटकम है जो entrepreneurship प्रोसेस के बाद किसी भी entrepreneur को मिलती है, राइट? सो ये बोलते हैं an entrepreneur is a person who starts an enterprise. Entrepreneur वो इंसान होता है जो कि एंटरप्राइज को uh, शुरू करता है। The process of creation is called entrepreneurship. ये क्रिएशन की प्रोसेस को क्या बोलते हैं? Entrepreneurship बोलते हैं। ये हमने पहले पढ़ लिया है। The entrepreneur is the actor and the entrepreneurship is act. Entrepreneur actor है, entrepreneurship act है और उसका रिजल्ट क्या है? Enterprise. The outcome of the actor and the act is called enterprise. ठीक है, An enterprise is the business organization that is formed and which provides goods and services, creates jobs, contributes to national income, export and contributes to the overall economic development. एक एंटरप्राइज एक बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन होती है जो गुड्स और सर्विसेज बेचती है, उसके बाद ये जॉब्स क्रिएट करती है, उसी के साथ साथ ये नेशनल इनकम में भी पार्टिसिपेट करती है, तो थोड़ा बहुत कॉन्ट्रीब्यूशन होता है इसका। समटाइम्स uh, अगर आप एक्सपोर्ट्स में डील कर रहे होते हो तो एक्सपोर्ट्स में भी इनका कंट्रीब्यूशन हो जाता है और अल्टीमेटली देखा जाए तो इकोनॉमिक डेवलपमेंट में इनका कंट्रीब्यूशन होता है। ठीक है, सो Entrepreneur इंसान है, एक्टर है, उसकी एक्ट का नाम है entrepreneurship, मतलब प्रोसेस, और जिसकी वजह से जो आउटकम निकल के आता है, इन दोनों की वजह से जो आउटकम निकल के आता है उसको हम क्या बोलते हैं, एंटरप्राइज बोलते हैं। I hope it is clear. Now let's talk about entrepreneur versus entrepreneurship. अच्छा, पता है क्या देखा गया है? ये देखा गया है कि बच्चे ना अक्सर इन दोनों को इंटरचेंजेबली इस्तेमाल करते हैं। मतलब एंटरप्राइज तो फिर भी वो समझ जाते हैं थोड़ा बहुत कि ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बात कर रहे होंगे, लेकिन वो कभी-कभी entrepreneur को entrepreneurship से कंफ्यूज कर देते हैं। और मैंने देखा है लिटरली, जब मैंने बच्चों को कभी-कभी एक ऐसे लिखने के लिए दिया है entrepreneurship में या entrepreneur पे, तो वो इंटरचेंजेबली इस्तेमाल करके आ जाते हैं वर्ड्स को और फिर ला के मुझे देते हैं, मैडम देखो हमने ये लिखा है। तो भैया समझ लो, एक इंसान के बारे में, एक सब्जेक्ट के बारे में बात करें, जबकि दूसरा वर्ब मतलब एक्शन के बारे में बात हो रही है, ठीक है। सो दोनों अलग-अलग चीज़ हैं। The term entrepreneur is often used interchangeably with entrepreneurship, but conceptually they are different, yet they are just like the two sides of a coin. Both the terms are correlated. An entrepreneur is a person who bears the risk, unites various factors of production and carries out creative innovations. He or she is an individual or one of the group of individuals who try to create something new. He or she always attempting to bring about the change in terms of factors, proportions, uh, which is known as innovation. On the contrary, entrepreneurship is a set of activities performed by an entrepreneur. It is the process of identifying opportunity in the marketplace and marshalling the resources required to pursue these opportunities for long-term gains. It is an attempt to create value. अब ये जो पूरा पैराग्राफ है, मतलब ये एक ही पैराग्राफ है, बट आई प्रेफर इसको आप दो पार्ट्स में बांट दें और आपको जो अपना आंसर राइटिंग करना हो, अगर क्वेश्चन आता है entrepreneur वर्सेस entrepreneurship पे, तो आप आराम से लिख सकते हैं। देखिए, वैसे तो मैं प्रेफर करूँगी कि आप लोग जब आ, मतलब आंसर राइटिंग कर रहे हो तो आप अपनी खुद की लैंग्वेज इस्तेमाल करो इंस्टेड ऑफ बुकिश लैंग्वेज पे जाने के लिए, बट रेफरेंस के लिए you can use this stuff, ठीक है। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, मैं थोड़ा साइड ही खड़ी हूँ, ठीक है। चलिए, तो यहाँ कंप्लीट होता है हमारा फर्स्ट वीडियो, और इस वीडियो में हम लोगों ने पढ़ा कि entrepreneur कौन होता है, एंटरप्राइज क्या होती है और entrepreneurship एक्ट क्या होती है, ठीक है। इन तीनों चीज़ों को पढ़ने के अलावा हमने पढ़ा है कि एक entrepreneur को क्या-क्या करना पड़ता है, and at the same time चार बहुत ही बुद्धिजीवी लोगों द्वारा दिया गया entrepreneur के बारे में डेफिनेशन क्या है वो हमने देख लिया। सो, यहाँ से हम अगर कोई क्वेश्चन पिक होता है कि who is an entrepreneur, तो वो अच्छे से लिख सकते हैं। I hope ये पूरी वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होगी, कोई भी डाउट नहीं रहा होगा, लेकिन फिर भी अगर किसी स्टूडेंट को किसी भी किस्म का डाउट है आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। अब हम आते हैं हमारे वेबसाइट पे। सो, अगर किसी भी स्टूडेंट को कोई भी वीडियो नहीं मिल पा रहा है यूट्यूब पे प्रॉपरली, तो आप ये कर सकते हैं कि आप गूगल पे जाके magnet brains dot com type करें और आपको ये वेब पेज खुला हुआ दिख जाएगा। यहाँ आपको जाना है एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज में। फर्स्ट आप यहाँ क्लिक करेंगे तो आपको सारी क्लासेस यहाँ दिख जाएंगी। आपको फिर क्लिक करना है क्लास 11th पे। जैसे ही आप क्लास 11th पे क्लिक करेंगे आपको सारे 11th class के टीचर्स दिख जाएंगे। जैसे कि बिजनेस स्टडीज़ का यहाँ पे दिखेगा आपको। अभी Entrepreneurship का नहीं दिख रहा, reason being this is the first video of entrepreneurship, तो अब आपको यहाँ पे बिजनेस स्टडीज़ के साथ साथ एंटरप्रेन्योर का भी दिखने लग जाएगा। बट जैसे ही आपको क्लिक करना है यहाँ पे, तो ये एक लाइन मतलब लिस्ट खुल जाएगी एंटरप्रेन्योर की पूरी, उसमें आप सारे चैप्टर्स देख सकते हैं। आप क्लिक करेंगे आपको पता चल जाएगा एक पर्टिकुलर उसमें कितने चैप्टर्स बने हुए हैं। उसके बाद आप किसी पर्टिकुलर वीडियो पे क्लिक करके वो पूरी वीडियो देख सकते हैं। एंड then lately आप Magnet Brains को thank you बोल सकते हैं। आपको पता है Magnet Brains आपके लिए ऑलरेडी कितना कुछ कर चुका है और कितना कुछ और कर रहा है। पहले बिजनेस स्टडीज़ हमने पढ़ाया, अकाउंट्स पढ़ा रहे थे हम, पढ़ा दिया वो भी, इकोनॉमिक्स पढ़ा दिया, अब Entrepreneurship भी ले आए हैं कॉमर्स स्टूडेंट्स के लिए। सो I hope हमारे ये एफर्ट्स आपके काम आ रहे हैं और आप लोग अच्छे से अपनी पढ़ाई कर पा रहे हैं। That's it. Thank you so much for watching this video.